श्री राधे राधे। भक्तों, प्रभु का नाम एक ऐसा भगवान का दिव्य वरदान है, एक ऐसी अलौकिक शक्ति की वस्तु है जिसको आप जैसे चाहें बोल सकते हैं, माला से, बिना माला से, वाद्य यंत्रों से, बिना वाद्य यंत्रों से, भाव से, कुभाव से, विधि से, अविधि से। प्रेम नहीं है तो बिना प्रेम के ही भक्ति मार्ग में यह अधिकार है, सभी को अधिकार है। छोटी जाति, बड़ी जाति, स्त्री पुरुष, बालक वृद्ध, देशी विदेशी, कहीं के भी हो। कर्मकांड में इतना अधिकार नहीं मिलता है, ऐसी छूट नहीं मिलती है कि अशुद्ध उच्चारण भी करके पूरा फल मिलेगा। अशुद्ध उच्चारण करने पर कर्मकांड के विधान के अनुसार वो सब निष्फल हो जाता है और कभी कभी ज्यादा अशुद्ध हो तो उल्टा भी हो जाता है। लेकिन यहाँ तो कृष्ण का नाम कितने लोग कितने प्रकार से लेते हैं। अंग्रेज तो कृष्णा ही बोलते हैं, कृष्ण बोलते ही नहीं, कृष्णा, जबकि नाम कृष्ण है। ण के आगे तो मात्रा आ के लगी नहीं है, लेकिन उनको तो विचित्र विद्या उनकी है, भाषा विचित्र है कि हर चीज में ए लगाना बाद में। राम को रामा बोलेंगे, कृष्ण को कृष्णा बोलेंगे। राम को रामा भले कम बोलते हैं, कृष्ण को तो कृष्णा ही बोलते हैं अंग्रेज लोग। बंगाली लोग कृष्णो बोलेंगे, कृष्णो, राम को रामो, लेकिन उनकी शक्ति कम नहीं होती है, क्योंकि वो उनको ये पता है कि मैं भगवान का नाम बोल रहा हूँ। भाव से बोलते हैं और शक्ति होती है। और कृष्ण को कृष्ण, मराठी गुजराती लोग कृष्ण को कृष्ण बोलते हैं, ऋषि को ऋषि ऋषि बोलते, ऋषि को ऋषि बोलते हैं। लेकिन भगवान की भक्ति के मार्ग में है तो प्रभु उसको वो बिल्कुल सही मान करके स्वीकार कर लेते हैं। ऐसे ही संस्कृत के जो शब्द हैं और स्तुतियां हैं, हिंदी के हैं चाहे संस्कृत के हैं, लेकिन उसको भक्ति मार्ग में भाव से प्रभु को कोई गाकर पुकारता है तो भगवान उसको बिल्कुल अशुद्ध नहीं मानते, शुद्ध ही मानते हैं और कृपा करते हैं। आज एक ऐसे ही चरित्र को आप सुनने जा रहे हैं। उनका नाम है भक्त श्री राम बेहारा। कनकावतीपुर के थे। गोदावरी के तीर पर कनकावतीपुर नाम का एक नगर था, वहां रहते थे। और श्री राम बेहारा और उनके साथ में उनकी उनकी पत्नी, उसका नाम था मूली। उनका एक पुत्र था जो बहुत आज्ञाकारी था, जिसे लेकर ही उनका पूरा संसार था। और श्री राम बेहारा जाति के मोची थे, किंतु भक्तों, भक्ति में ही केवल ये छूट है कि एक छोटी जाति का जो है वो भी उच्च कुल के, उच्च जाति के किसी व्यक्ति की भक्ति से न्यून नहीं रहता है। ये जो प्रभु को प्रेम से पुकारता है, भजता है, तो क्योंकि भगवान तो रामन केवल प्रेम प्यारा, वो तो केवट को भी अपना मानते हैं, केवट को मित्र बनाते हैं, कोल भील को अपना मानते हैं, उनको मित्र बनाते हैं, और अहंकार में ऊंची जाति वाले भी दूर रह जाते हैं। तो ये राम राम बेहारा जो भक्त थे, जिनकी चर्चावली आप सुनने जा रहे हैं, ये जाति के मोची थे और जूतियां बना करके बेचना ही उनका मुख्य काम था। रोज एक दो जूतियां, मतलब जोड़ी, एक दो जोड़ी जूता के बनाते थे और बेचते थे। उससे उनके छोटे से संसार का, छोटे से परिवार का काम चल जाता था, अच्छी प्रकार से चल जाता था। लेकिन विचित्र बात यह थी कि इतनी सीमित आमदनी होने पर भी, इतने गरीब होने पर भी, पढ़े लिखे ज्यादा नहीं थे तब भी उदारता का भाव बहुत अद्भुत था। भक्तों, भगवान का जो भक्त होता है ना, वो उदार अधिकतर होता ही होता है।
भूखे नंगे लोगों के लिए, आतिथ्य अभ्यागतों के लिए उनका हाथ हमेशा खुला रहता था राम Behara जी का। और संसार में, समाज में जिसे नीच जाति कहा जाता है, मोची को नीच जाति का माना जाता है, लेकिन उस नीच जाति का आजकल तो कम, पहले बहुत मानते थे नीच जाति, उस नीच जाति का होने पर भी आत्मा बहुत उन्नत था उनका, अंतःकरण बड़ा शुद्ध पवित्र, बहुत सच्चे हरिभक्त थे। पढ़े लिखे तो नहीं के बराबर समझिए, पर उन्होंने एक पद कहीं से सीख लिया था जिसे निरंतर गाते रहते थे। वो पद था सधीरे सधीरे समीर, सधीरे सधीरे समीर बहे यमुनार तीर, सधीरे सधीरे समीर बहे यमुनार तीर, बसति बने बनमाले नित नित नूतन केली, बसति बने बनमाल नित नित नूतन केल। भक्तों, जयदेव संत का मैं चरित्र आपको सुना चुका हूँ। उन्होंने गीत गोविंद लिखा है, उसी का कुछ ये मिलता जुलता कुछ बिगड़ा हुआ स्वरूप समझिए, ये जो गाते थे राम Behara जी। और जिन्होंने गीत गोविंद थोड़ा सा भी देखा है तो उनके लिए स्पष्ट है कि जयदेव के गीत गोविंद के धीर समीरे यमुना तीरे बसत बने बनमाली, धीर समीरे यमुना तीरे बसत बने बनमाली, उसी का विकृत स्वरूप का दीजिए ये है जो वो गाते थे, सधीरे सधीरे समीर बहे यमुनार तीर, बसित बने बनमाल नित नित नूतन केल। अब ये शुद्ध नहीं है, लेकिन भाव में महाराज सब शुद्ध होता है। ये कर्मकांड की बात थोड़ी थी, तो भक्ति प्रेम की बात थी ना। तो यहाँ भगवान तो हृदय को देखते हैं, करत सुरत सै बार हिये की, हृदय को ही देखते हैं। तो उनको लग रहा है कि ये तो मुझी को पुकार रहा है, मेरी बात कर रहा है, शब्द में भले उच्चारण दोष हो कोई, तो भगवान प्रसन्नता से सुनते हैं।
विकृत था तो क्या, वो भावग्राही जनार्दन को बड़ा अच्छा लगता था। भगवान व्याकरण अभिधान ये सब थोड़े देखते हैं, भाव देखते हैं। और अनपढ़ आदमी उनको विष्णाय नमः कह सकता है, पंडित पंडित लोग विष्णवे नमः <clears throat> क्या करके प्रणाम करते हैं, और तो भी वो उन्हीं के प्रणाम से अधिक संतुष्ट होते हैं जो भाव सहित प्रणाम करता है, भले ही उसके उच्चारण में अशुद्धि हो। श्री राम बेहारा सरल प्राण और शुद्ध अंतःकरण वाले व्यक्ति थे। बड़े भाव से, सुर से इस पद इस पद का गान करते रहते थे, जो मैंने अभी सुनाया आपको। सधीरे सधीरे समीर बहे यमुनार तीर, बसति बने बनमाल नित नित नूतन केल। ये गाते रहते थे। उठते बैठते चलते फिरते जूता गांठते और काम कुछ करते गुनगुनाते रहते थे। और ये अभ्यास था ऐसा कि इसे गाए बिना वो रह ही नहीं सकते थे, जैसे इसी में उनके प्राण बसते थे। कभी कभी वो गाते गाते तन्मय हो जाते, तब उनको लगता जैसे वो इस जगत में नहीं है। उनको लगता था कि वो दिव्य वृंदावन में यमुना यमुना तट पर बैठे हैं और पवन मंद मंद बह रहा है, वो बैठे गा रहे हैं। निकट के वन में बैठा वनमाली सुन रहा है। बसत बने वनमाली, तो वनमाली जो वन में बैठे सुन रहे हैं, क्योंकि वन में ही वो गा रहे हैं यमुना किनारे। वो ये जान करके आनंद मग्न हो जाते कि मेरा गाया हुआ प्रभु सुन रहे हैं। वो चाहता कि इसी तन्मयता के साथ हर समय गाया करे, पर हर समय तन्मयता एक जैसी रहना मुश्किल होती है भक्तों। जूती गांठते समय उसका ध्यान जूता में चल जूती में चला जाता, जूता न गांठता तो फिर परिवार की चिंता, परिवार का भी तो भरण पोषण करना है ना, उसको भी तो खाने के लिए चाहिए, पत्नी को, बच्चे को, खुद को भी। तो इसलिए जूता भी गांठना पड़ता, तो मन उधर भी तो जाता ही था, नहीं तो काम कैसे हो।
तो जो दिल खोल करके गाने में बाधा पड़ती थी, क्योंकि जूता आप गांठ रहे हैं तो गाते तो थे लेकिन हल्का सा गुनगुनाते थे, फिर ध्यान जूते पर चला जाता था, फिर प्रेम से गाने में बाधा पड़ती थी। एक दिन नगर के किसी बड़े आदमी के घर चोरी हुई। चोर सब सामान ले गए, यहाँ तक कि देव सिंहासन भी, पूजा पाठ का सामान भी सब ले गए। और सामान का बंटवारा करते समय एक चोर ने सिंहासन का दरवाजा खोला, लोभ भरी आशा से कि इसमें इसमें बहुत से चांदी सोने होंगे, चीजें होंगी सोने चांदी की। खोलते ही झुझला के बोला, धत पत्थर ही पत्थर। दूसरे ने कहा फेंक दे फेंक दे, और कहने के साथ उसने सब पत्थर निकाल के फेंक दिए। और चोर क्या जानते थे कि जिन्हें पत्थर समझ के फेंक रहे हैं वे ऋषि मुनि द्वारा पूजित भुक्ति मुक्ति के दाता, भक्ति के दाता भगवान शालिग्राम है। बहुत शालिग्राम थे जो चुरा के ले गए थे। वो सिंहासन की पेटी थी, वो उसमें शालिग्राम ही शालिग्राम, और समझे कहाँ के पत्थर आ गए सब। उन शालिग्राम शिलाओं में दामोदर शिला भी थी भक्तों, दामोदर कुंड से लाई हुई, जो सबसे बड़ी और देखने में सुंदर, भ्रमर के समान कृष्ण वर्ण की और चमकीली थी। एक चोर की उस पर दृष्टि पड़ी, उसने कहा इसे मैं ले जाऊंगा। वो उसे घर ले गया और उसने सोचा ये एक ज्यादा ही चमकीला पत्थर है, लगता है ये साधारण नहीं है और शायद इसको बेचने पर कुछ पैसा भी मिल जाए, इसलिए इसको रखूंगा, अभी जरूरत पड़ेगी तब बेचूंगा। तो उस चोर ने उस दामोदर शिला को ऐसा पत्थर समझा कि शायद ये बिक जाएगा कुछ पैसे में, तो रख लिया उसने हिफाजत से। भक्तों को कुछ दिन बाद चोर को एक जोड़ी जूते की आवश्यकता हुई, तो वो गया शिला लेकर के श्री राम बेहारा के पास। चुरा चोरी तो किया था एक धनवान व्यक्ति के घर, और चोरी हुई थी काफी दिन पहले एक बड़े आदमी के घर, तब ये सब मिला था, सब शालिग्राम वहां से, कोई भक्त का घर था, धनवान व्यक्ति का। तो जब उस चोर को जूता की आवश्यकता हुई तो वही दामोदर शिला लेकर श्री राम बेहारा के पास पहुंचा और शिला दिखा करके बोला, देखो भाई, ये एक बहुत चमकीली शिला लाया हूं, तुम्हारे काम की लगती है मुझको, तुम इस पर घिस करके अपने औजार शान रख सकते हो, धार लगा सकते हो। इतना सख्त पत्थर, इतना बढ़िया, जल्दी मिलेगा नहीं तुमको कहीं। अब ये मैं तुमको तो दे दूंगा, लेकिन इसके बदले मुझे एक जोड़ी जूता दो, तब मैं दूंगा। अब राम बेहारा उस समय सधीरे सधीरे समीर ये गाते जा रहे थे, जूता सिलते जा रहे थे। वो उन्होंने सिर उठा करके शिला की ओर देखा तो शिला उनको भी अच्छी लगी और शिला उन्होंने रख ली। और उसके बदले एक जोड़ा जूता, जिसका मूल्य अब उस जमाने की बात है जब आज जैसी महंगाई नहीं थी, तो उसका मूल्य अधिक से अधिक एक रुपया होगा, वो दे करके चोर को वो शिला का मूल्य एक रुपया दे दिया। अब एक रुपया आप चांदी का समझ लीजिए। भक्तों, Shaligram शिला जो दामोदर शिला थी बड़ी थी, बहुत कीमती होगी, तो उन्होंने एक चांदी का रुपया दे दिया, मतलब एक हजार के आसपास समझिए, आज के हिसाब से एक हजार रुपए के आसपास की होगी वो। तो उन्होंने दे दिया बहुत प्रेम से, वो जूता दे दिया। शिला का मूल्य उसने, जूता भी कीमती था भक्तों, जूता होगा लगभग एक रुपए का, तो चोर को वही जूता दिया, अंदाज से एक रुपया चांदी का एक हजार का समझिए हुआ। तो अब जब उसको औजार पर शान उनको धरानी होती, अर्थात धार लगानी होती, तो शिला पर, जब दामोदर शिला थी उस पर वो घिसते, चमड़ा काटना हो तो उस पर शिला पर रखकर काटें, धार लगानी हो तो उसी पर घिसें धार वाले लोहे को, औजार को, और गाएं फिर प्रेम से सधीरे सधीरे समीर, और बह यमुनार तीर, बसति बने बनमाले, नित नित नूतन केले, ये गाते रहते हैं।
एक दिन की बात है, एक ब्राह्मण देवता उसी ओर से जा रहे थे नदी में स्नान करने के लिए। तो उनकी दृष्टि शिला पर पड़ी, दामोदर शिला पर, और उनको संदेह जागा कि कहीं ये शालिग्राम शिला तो नहीं है जिस पर ये मूर्ख मोची औजार घिस रहा है। और निकट से जाकर उन्होंने देखा तो उनके आश्चर्य की सीमा नहीं। हाय हाय हाय, सर्वनाश सर्वनाश, अरे ये क्या कर दिया इसने, ये सर्व सुलक्षण शालिग्राम शिला और इसका इतना अनादर, इतनी दुर्दशा। वो हृदय का भाव छिपाते हुए बिहारा से बोले, राम बिहारा से, अरे देख भाई, तुम्हारी ये शिला मुझे बहुत अच्छी लग रही है, दिखाओ जरा, मैं ब्राह्मण हूं, इसे मुझे दान कर दो। तो श्री राम बिहारा गीत गोविंद का गान रोकते हुए बोले, ठाकुर क्या कह रहे हैं, ये मेरे काम की चीज है, इसे क्या ऐसे उठा लाया हूं कहीं से? एक जोड़ी जूता दे करके तब मैंने खरीदा इसको। भक्तों, जो उन्होंने जूता दिया था उस शिला के बदले, वो बढ़िया जूता था, चांदी के एक रुपए का था, मतलब हजार रुपए का जूता। तो ब्राह्मण जो बात कर रहे थे, ब्राह्मण धनवान थे। जब राम बिहारा जी ने कहा कि मैं ऐसे थोड़े लाया हूं उठा के कहीं से, एक जोड़ी जूता नया बढ़िया बना कर दिया तब लिया था, आप कह रहे हैं मुझको ऐसे दे दो। तो ब्राह्मण ने झट अंटी में से पांच रुपए निकाले चांदी के और खनखना करके बिहारा के सामने डालते हुए बोला, तुम्हारी मोल ली हुई वस्तु है तो ये लो, इसे मैंने ले लिया, तुम और खरीद लेना कुछ। और फिर क्या तुम्हारे पास एक यही पत्थर है, दूसरे से भी काम चला सकते हो। ये शिला मुझे बहुत अच्छी लगती, इसलिए मेरा इतना आग्रह है। अब बिहारा शिला देना नहीं चाहता था, पर चांदी की उन पांच रुपयों का उस गरीब के लिए बहुत दाम था, बहुत कीमत थी। इसलिए थोड़ा सा मन में यह बात आई कि चांदी के पांच रुपए मिल रहे हैं, तो उसने शिला ब्राह्मण को पकड़ा दिया। वो ब्राह्मण के आनंद की सीमा नहीं, वो तो शिला घर ले गया। पहले उसे स्नान कराया और सिंहासन पर विराजमान करके साधारण जैसे पूजा की जाती है सामान्यतया, एक तुलसी दल रखा, पुष्पमाला, धूप दीप नैवेद्य, पूजा किया। फिर नित्य षोडशोपचार से पूजा करके स्तुति आदि से शालिग्राम को प्रसन्न करने की चेष्टा ब्राह्मण देव करने लग गए। और ब्राह्मण देव पूजा कर रहे हैं, अपने पांडित्य के हिसाब से कर रहे हैं। पांडित्य कर्म में जैसे पूजा के विधान बताया जाता है उसी हिसाब से कर रहे हैं और समझ रहे हैं कि मैं बहुत अच्छी पूजा कर रहा हूँ और पूजा कर रहे हैं। अब विप्रदेव को पूजा करने दीजिए, आगे का चरित्र मैं फिर आपको सुनाऊंगा। अभी राम Behara जी को मैं, जिनके पास से विप्रदेव ले गए हैं शिला, उन राम Behara जी को और उनके इन शालिग्राम भगवान को प्रणाम कर रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।